हेलो फ्रेंट मैं हूँ एड़ोकेट नितिश बांका आप है मेरे यूट्यूब चैनल लेक्सपीक लीगल में आज मैं आपके सामने बहुत ही बहतरीन वीडियो प्रस्तुत करने जा रहा हूं जिसमें मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि अगर जो है वाइफ आपको धंकी देती है कि वो जो है सुसाइड कमिट कर लेगी तब आपको क्या करना चाहिए क्या क्या लीगल उपाए है क्या क्या लीगल स्टेप्स है जो आपको ले लेने चाहिए जो कि आगे आपको एक प्रॉब्लम से बचा लेंगे बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी अगर व कोशिश कर चुकी है कि सुसाइड करने की तो यह एक नॉर्मल चीज नहीं है पहले तो यह देखिए कि वह करना क्यों चाहती है ऐसा स्टेप्स क्यों ठारी है वह एक यह रीजन पता होना आपको बहुत ज़रूरी है और यदि इसका डावरी डिमांड है तब जो है मैं आपको बिलकुल लीकली सपोर्ट नहीं करूंगा और आपको कडा कड करते है राइज से और वह वह जो रहता है तो यह तो चीज है रीजन हो कि का कि उसकते हैं कि वह एसा और दवान के दो जो पने नहीं आते हैं 304 B IPC offense होता है अगर आप डावरी डिमांड करते हैं और वाइफ जो है सुसाइड गर लेती है वो 304 B IPC में आता है तो ऐसे में मैं आपको बिल्कुल सपोर्ट नहीं करूंगा बट अगर और रीजन है क्या रीजन है वो मैं आपको लिस्च करके बता रहा हूं एक तो सकता है या उसे कोई साइकोलोजी कल दिक्कत है उसे कोई गालर डिजीस रूण साइक लाइग है जिसकी वजहासे जो मौह बार मेला को और चीज़ कर लेग이 तो जो है आपको जो है कंसर्ट करना पड़ेगा स्पेशलस्स मत किज otherwise स्पेशलस्स से प käंसल करना पड़ेगा कि वह जो है मुझे थरेट कर रही है तो इसमें जो है जो है आप जो है मैंडिकल ओब बिदी अक मैं ने रहे है उसे कि आप ऐसे बोल। आप ऐसे करो तो यह भी एक रीजन हो सकता है जिसकी वजासे वह आपको तहुझे कर रही है यज़र अपवा को प्षए और अई रही है तो इसे जो है आपको कर रही है तो legal या आपको थ्रेट कर रही है सुसाइड करने का एक Damn to Suicide जो है 309 इंडर ऑफेंस को आप तोरंत ही रिपोर्ट कीजिए कि मेरी वाइफ ने जो है और पहले थ्रेट किया और बाद में जो है उसने एक एक एटेम्ट किya कैसे एक मेनिकल डौक्युमेंट सब लगा कि आप एक कम्प्लेंट जरूर फाइल कीजिए क्योंभी ये को छोटी चीज नहीं है जिसकी वज़ाद से जो है ये प्रॉब्लम आई है अगर सिर्फ अभी आपको 30 किया है एक सुसाइड करने का तो ये चीज आप लेकर मीडियेशन करिए बहुत सारे जो है न्यूटरल बंदों को involved कीजिए जो Кी पता करेंगे कि real reason क्या है कि उसने जो है आपको क्यू धंकी दी है तो यह जो चीज है आप mediation में भी कर सकते हैं दूसरी चीज आप यह करिए कि आप जो है एक judicial separation का भी case file कर सकते हैं आप court को यह बता सकते कि मेरी wife मुझे threat करती है या उसने attempt किया suicide करने का और मैं जो है इसके नहीं रह सकता क्योंकि ये मुझे परिशान कर रही है और मेरे लिए ये मेंन्टल क्रूबेर्स्टी के ग्राउट पे आपको जूडिशन से अपड़ सकता है आप डाइव को की they एक ग्राउंड होता है कि डाइवोर्स भी आपको जो है मिल सकता है इसी ग्राउंड पे तो यह दिखान रखिए कि जो भी आप करें यह जो लीगल तरीके बताएं यह ज़रूर अपनाएं क्योंकि अगर आप नहीं अपनाते हैं तब क्या होगा अगर आप यह लीगल तरीका नहीं करते हैं तो एक अभी ऑनेवल सुप्रीम कोट की नई जैजमेंट आए सत्वीर सिंग वर्सस स्टेट ऑफ हर्याना की यह जैजमेंट आए इसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है इसमें आर्टिकल भी लिखा हुआ है और डिस्क्रिप्श छो है नैचुरल देथ नहीं है कोई भी तो हो सकताए अननैचुरल वे में अगर उसकी डेथ हो जाती है यानि केरोसीन ओयल से जल गई या फिर पॉइजन ले लिया उसने तो और उसके बाद एविडेंस है कि डेथ से पहले सून बिफोर देथ यानि डेथ से पहले वह जो ह जो है evidence है कि आपने जो है दहेज मांगा तो वहां पे जो है 304 B की जो है धारा आप पे लग जाती है और उसमें जो है 113 B Evidence Act में आपके खिलाफ जो है एक presumption कर देती है कोट आपको अप्रूफ करना पड़ेगा कि जो देथ है वो डावरी की वजासे नहीं है यानि आपको अब यह सारा defense लेकर आना पड़ेगा तो मैं यह जो चीज़े बता रहा था ना आपको कि क्या क्या आपको defense prepare करना कैसे करना है वह इसी लिए बता रहा था क्यूंकि यह चीज़े अब काम आएगी जब आपके उपर 304 B लगेगा अगर पत्नी जो है असली में अगर लाओरी की वज़ासे नहीं है फिर आप जो है मैंने जो तरीके बताया है आप वैसे कर सकते हैं और दूसरी चीज़ यह है कि article एक मैंने लिखा हुआ है article आप पढ़िए उसमें मैंने जो है judgment का लिंक भी दिया हुआ है judgment को पढ़िए guidelines है honorable supreme court की recent और इसमें जो मैंने